नमस्कार, स्वागत है आपका oman news hindi में एक बार फिर से। ओमान के स्वास्थ्य मंत्री ने एक अहम साक्षात्कार में कहा है कि कोविड 19 के नए स्ट्रेन ओमिक्रोन के अब तक ओमान में दो कंफर्म केस मिले हैं, लेकिन इसके अलावा 12 लोगों के ऊपर हम और गहन जांच कर रहे हैं। 12 लोग संदिग्ध के तौर पर हम इसको लेकर चल रहे हैं। जब तक इनकी रिपोर्ट नहीं आ जाती है तब तक इन लोगों को छोड़ा नहीं जाएगा। इनको एयरपोर्ट पर ही अलग से आइसोलेशन जोन में रखा गया है और जिन दो व्यक्तियों में जो ओमानी नागरिक में ओमिक्रोन के संक्रमण मिले हैं, इनकी भी हालत काफ़ी स्थिर है, बहुत ज़्यादा पैनिक करने की आवश्यकता नहीं है। देखिए, ओमान में स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि जो नए मामलों में वृद्धि देखी जा रही है उसके पीछे ओमिक्रोन का कोई हाथ नहीं है। देखिए, ओमिक्रोन अभी अब कल जाकर सल्तनत में पहुंचा है, लेकिन जो मामले बढ़ रहे हैं उसके पीछे लोगों की लापरवाही साफ नजर आ रही है। लोग मास्क नहीं पहनते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग को मजाक बनाकर रख दिया है, लोग भीड़ भाड़ वाले इलाकों में जाने से नहीं डर रहे हैं। इन सभी चीज़ों को देखते हुए ये साफ तौर पे कहा जा सकता है कि ये जो नया ओमिक्रोन है इसके वजह से मामले नहीं बढ़ रहे हैं, लोगों की लापरवाही से ओमान में मामले बढ़ रहे हैं। ओमिक्रोन के बारे में स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि पुराने सभी स्ट्रेन से ओमिक्रोन कम खतरनाक है, इसका जोखिम कम है, क्योंकि इसमें अभी तक केवल विश्व भर में जिन 60 देशों में इस मामले ये संक्रमण पहुंचा है वहां पे केवल एक व्यक्ति की मृत्यु हुई है जिनको ओमिक्रोन वायरस से वो इन्फेक्टेड थे। लेकिन और जो डेल्टा वेरिएंट है इसमें मृत्यु दर इतना ज्यादा थी। देखिए, स्वास्थ्य मंत्री ने बताया है कि ओमान में 18 वर्ष से अधिक आयु के लोग जिनको वैक्सीन लिए हुए 6 महीने से ज्यादा हो गया है वो अपना बूस्टर खुराक प्लीज जाकर जल्द से जल्द ले लें, क्योंकि ओमान में देखा जा रहा है कि लोग टीकाकरण के प्रति उदासीन हैं। टीकाकरण केंद्रों पर अब पहले जैसी भीड़ नहीं है, लेकिन ओमान में जो कुल लोगों के अंदर जो वैक्सीनेशन का परसेंटेज है वो 87% जो लोग हैं वो वैक्सीन लगवा चुके हैं। देखिए, जो लक्षित समूहों में जो ये संख्या है बहुत ज़्यादा है। जो भी टारगेट ग्रुप थे उनमें लगभग 92% के वैक्सीनेशन लक्ष्य को मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने अचीव कर लिया है। लेकिन ज़रूरत है तो लोगों के जागरूक होने की, अपना वैक्सीनेशन समय पे लगवाने की, ताकि इस नए वेरिएंट से भी हम जीत जाएं और अपने नॉर्मल सामान्य जीवन की तरफ आगे बढ़ें। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि मंगलवार को ओमान में 17 नए कोविड मामले दर्ज किए गए, किसी की भी मृत्यु कोविड से नहीं हुई है। सल्तनत में दर्ज कुल मामलों की संख्या 3,04,771 है। मरने वालों का कुल आंकड़ा 4,113 पे रुका हुआ है। देखिए, ओमान में जो लोग ठीक हो गए हैं उनकी संख्या लगभग तीन लाख एक सौ ग्यारह है। पिछले 24 घंटे में दो रोगियों को हॉस्पिटल में एडमिट कराने की आवश्यकता पड़ी और इस समय ओमान के समस्त हॉस्पिटल में एडमिट होने वाले कुल रोगियों की संख्या 9 है। 130 स्वयं सहायता समूहों के द्वारा डुक्कुम के समुद्र तटों के इलाकों पर लगभग 3 किलोमीटर से अधिक सफाई का काम किया गया है, जहां पर बहुत बड़ी मात्रा में जो स्वयं सहायता समूह के लोग हैं वो बढ़ चढ़ के हिस्सा लिए। काफी सारी कंपनियां, कॉन्ट्रैक्टर के लोग भी इसमें शामिल हुए।
जिनकी मदद से इस तीन किलोमीटर लंबे बीच को पूरी तरीके से साफ कर दिया गया है। ओमान के आवास शहरी नियोजन मंत्रालय ने एक अपडेट जारी करते हुए बताया है कि मजलिस शुरा के सहयोग से 731 नागरिकों के जो घर के लिए जो कर्ज था, जो होम लोन था, उसकी लगभग तेरह दशमलव पाँच मिलियन ओमानी रियाल की राशि को माफ कर दिया गया है। इन सभी 731 लोगों ने राहत की सांस ली है। गवर्नमेंट के इस कदम से काफी खुशी नजर आई इन सभी नागरिकों में, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन को देखते हुए ऐसे बहुत सारे परिवार हैं जो अपनी ईएमआई नहीं भर पा रहे थे। देखिए, ओमान में श्रम मंत्रालय ने जो प्रमोशन है उसके लिए बहुत ही अच्छा सिस्टम जनवरी से लागू करने की घोषणा कर दी है। देखिए, श्रम मंत्रालय ने बताया है कि हम ज़्यादा का इस्तेमाल शुरू कर रहे हैं। इसके अंतर्गत सरकारी क्षेत्रों में काम करने वाले लगभग एक लाख पचहत्तर हजार कर्मचारी इस मुहिम के तहत इनका मूल्यांकन होगा। हर तीन महीने में इनकी परफॉर्मेंस को देखा जाएगा और उसके हिसाब से इनके प्रमोशन फिक्स किए जाएंगे। देखिए, यदि कोई व्यक्ति अच्छा प्रदर्शन करता है तो उसको इनाम के तौर पर प्रमोशन मिलेगा और यदि कोई अपने काम में लापरवाही बरतता है तो उसको डिमोट किया जाएगा। इससे अच्छा काम करने की प्रेरणा कर्मचारियों में बढ़ेगी और ओमान के सभी कार्यालय, सभी विभाग वो अच्छी तरीके से परफॉर्म करेंगे, जिससे नागरिकों को अच्छी सुविधा समय से मिलेगी। सऊदी अरब के अल दरिया पैलेस में गल्फ कंट्रियों का बयालीसवां शिखर सम्मेलन शुरू हो चुका है और इसमें भाग लेने के लिए ओमान के जो प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व करते हुए ओमान के उप प्रधानमंत्री सैयद फहद बिन महमूद अल सईद पहुंचे, जो कि महामहिम सुल्तान हैथम बिन तारिक के तरफ से इनको भेजा गया है। देखिए, इस शिखर सम्मेलन में जो पूरे गल्फ कंट्रियों का, वो चाहे राजनीतिक मुद्दा हो या आर्थिक मुद्दा हो, इसको रेखांकित किया गया है और इसके बारे में सभी देशों के प्रतिनिधियों से चर्चा की जाएगी। भारत में ओमिक्रोन के मामलों में लगातार वृद्धि देखी जा रही है। सबसे ज्यादा मामले एक दिन में मुंबई में सामने आए, जहां पे सात लोग एक दिन में ओमिक्रोन की पुष्टि हुई है। देखिए, भारत में कुल ओमिक्रोन के मामले छाछठ हो चुके हैं और सबसे ज्यादा ओमिक्रोन के मामले बॉम्बे में मिल रहे हैं। तो ऐसे में एहतियात उपायों को प्लीज फॉलो करते रहिए, मास्क को मत भूलिए, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करिए और यदि आपने अभी तक वैक्सीन नहीं लगवाया है तो जल्द से जल्द अपना वैक्सीनेशन करवाएं।